मुझूद मेरे सभी बड़े बुज़ूर्ग, मेरी माएं बैखने और साथ में मंच पर उपस्थे हमारे बीच में जिन लोगों ने आपके इस कार्यक्रम का आयोजन किया है मैं का धन्यवाद देना चाहते हूं मुनिलाल जी, रोगा मैं सुकालो जी और हमारे साथ में में कास्थी साहब और जितने तमाम लोग यहां पर जो इस लड़ाई को लड़ रहे हैं मैं आप सभी को आप सभी का धन्यवाद देना चाहती हूं मैं शुक्रियादा करना चाहती हूं कि आपने मुझे यहां पर गुलाया आप लोगों से, आप लोगों की जितनी समस्याओं से अभी हम अवगत हुए जो जानकारी हासिल हुई तो बहुत अफसोस हुआ कि किन हालातों में आपको यहां गुजर बसर करना पड़ रहा है इस तरीकी से किसी के भी साथ नहीं होना चाहिए किसी भी कम्यूनिटी के साथ समुदाय के साथ ऐसा व्यवार सरकार को नहीं करना चाहिए और जब से आपका यह अंदोलन चल रहा है मैं समझती हूँ कि मेरी उमर भी उतनी नहीं है तो आपकी हिंमत को आपके ज़जबे को मैं सलाम करती हूँ और मैं साथ ही यह भी बताना चाहती हूँ कि आप से जो लगाओ है भले शेत्र का ना हो लेकिन आपसे लगाओ हमें विरासत में मिला है मेरे वालिट साब मरूम चौधरी मुनवर हसन साब जो थे वो हमेशा आप लोगों की पीड़ा अपने दिल में लेकर रखते थे और 1980 में के दोरान की शायद बात है उन्होंने नेता जी से वन विभा के आप लोगों की वन गूजरों की लड़ाई लड़ी आपकी मीटिंग भी कराई थी जिसके तहत भसीन प्लान बनाया गया था बहुत सी चीज़े ऐसी हैं जो हमारे बड़े शुरू करकर चले गए आप लोगों के बड़े बुजरु शुरू करकर चले गए लेकिन चीज़े आज भी अधर में अटकी वी है तो मेरी कोशिश यही रहेगी कि जो आपकी लड़ाई है और जो आपकी परेशानिया है उनको हम फिर से और मजबूती देने का काम करेंगे जहां आप लोगों ने अपनी दुआउ से हमें पहुंचाया है वहां बहुत इमानदारी के साथ और साफ गोई के साथ आपकी अवाज को मैं उठाने का काम करेंगे